सो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में जो वर्ल्ड कप का इक्कीसवां मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। और ये वाला match Himachal Pradesh cricket association stadium Dharamshala में 22 अक्टूबर को दोपहर 2 बजे खेला जाने वाला है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जिस पिच पर यह मैच खेला जाएगा वो पिच कैसा है, यानी वो पिच किसको सपोर्ट करता है, बैट्समैन को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है या बॉलर्स को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। अगर बॉलर्स को सपोर्ट मिलता है तो फास्टर बॉलर को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है या स्पिनर बॉलर को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसे ट्रम्प खिलाड़ी के बारे में बताने वाला हूं जिस पर लोग फोकस ही नहीं कर रहा है, लेकिन वही खिलाड़ी आज के मैच में आपको मेगा ग्रैंड लीग विनिंग करवा सकता है। तो चलिए एक एक करके मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। और इस वीडियो में मैं आपको इस मैच का स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों का स्पेशल प्रिडिक्शन देने वाला हूं। सबसे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है ना, तो आप सबसे बड़ा गलती कर रहे हो। आपको Telegram चैनल में ज्वाइन कैसे होना है, सिंपली जो आप वीडियो देख रहे हो ना, इसी के नीचे आपको यहाँ पर एक मोर का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही इस पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन होगा। अब यहीं पर आपको Join Telegram चैनल का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही इस लिंक पर क्लिक करोगे ना, डायरेक्ट आप इस Telegram चैनल में आ जाओगे। नीचे में आपको ज्वाइन का बटन मिलेगा, क्लिक करके आपको ज्वाइन हो जाना है। चूंकि इसी Telegram चैनल में मैं आपको हर एक मैच का 100% फ्री में टीम देता हूं, चाहे वो स्मॉल लीग का टीम हो या ग्रैंड लीग का टीम हो। और इस मैच का भी फाइनल टीम टॉस के बाद इसी Telegram चैनल में देने वाला हूं, तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लेना, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब यहां पर हम सिंपली बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में, यानी जिस पिच पर यह मैच खेला जाएगा वो पिच कैसा है, किसको ज़्यादा सपोर्ट मिलता है इस पिच पर। तो सबसे पहले देख लो, अभी तक इस पिच पर टोटल सात ओडीआई मैच खेला गया है, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने तीन मैच को विनिंग किया है और सेकेंड बैटिंग करने वाली टीम ने चार मैच को विनिंग किया है। यानी इस पिच पर फर्स्ट में बैटिंग करो या सेकेंड इनिंग में बैटिंग करो, आपका जीतने का चांस रहेगा। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है विकेट के बारे में, यानी इस पिच पर किसको ज़्यादा विकेट मिलता है। तो अभी तक जितना भी मैच खेला गया है ना, उसमें से फास्टर बॉलर को टोटल 48 विकेट मिला है और स्पिनर बॉलर को टोटल 26 विकेट मिला है। यानी फास्टर बॉलर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आगे है।
तो आपके लिए इस मैच में फास्टर बॉलर इंपॉर्टेंट रहेगा। अब ऐसा नहीं है कि स्पिनर बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, नहीं, जो टीम सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करेगा ना उसका स्पिनर आपके लिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो इस बात को याद रखना। अगर एवरेज स्कोर का बात करें तो दो सौ तिरपन का एवरेज स्कोर है जो काफी सही है, इसीलिए यहां पर आपको बैटिंग पिच देखने को मिलेगा। समझ में आ चुका है। अब यहां पर मैं आपको सिंपली दोनों टीम का प्लेइंग इलेवन दिखा देता हूं जो इस मैच में रहेगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंडिया का प्लेइंग इलेवन जो इस मैच में रहने वाला है। तो रोहित शर्मा और शुभमन गिल ओपनिंग करता हुआ दिखेगा। उसके बाद आपका विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, लोकेश राहुल और हार्दिक पांड्या। अब देखो हार्दिक पांड्या अभी इंजर्ड है और बोला जा रहा है कि इस मैच में नहीं खेलेगा। अगर नहीं खेलेगा ना तो सिंपली इसके जगह पर सूर्य कुमार यादव खेलता हुआ दिखेगा इस मैच में। लेकिन मैंने माना है कि इस मैच में खेलेगा, इसीलिए मैंने इसको अपने प्लेइंग इलेवन में ऐड किया है। अगर नहीं खेलता है तो सिंपली उसके जगह पर सूर्य कुमार यादव खेलता हुआ आपको दिखेगा। समझ में आ चुका है। उसके बाद आपका रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज। ठीक है, अब यहां पर देखो शार्दुल ठाकुर के जगह पर मोहम्मद शमी भी आ सकता है इस मैच में, लेकिन उतना चांस नहीं है। लेकिन हाँ, हंड्रेड परसेंट में दस परसेंट चांस है कि शार्दुल ठाकुर के जगह पर मोहम्मद शमी आपको खेलता हुआ दिखेगा इस मैच में, और हार्दिक पांड्या के जगह पर आपको सूर्य कुमार यादव खेलता हुआ दिखेगा अगर नहीं खेलेगा तो। अगर बात करें न्यूजीलैंड का प्लेइंग इलेवन जो इस मैच में रहेगा, तो न्यूजीलैंड का प्लेइंग इलेवन आप आसानी से देख लो। तो Devon Conway, Will Young opening करेगा पिछले मैच के जैसा। उसके बाद Rachin Ravindra, Daryl Mitchell, Tom Latham, Glenn Phillips, Mark Chapman, Mitchell Santner, Matt Henry, Lockie Ferguson और ट्रेंट बोल्ट। तो ये न्यूजीलैंड का प्लेइंग इलेवन रहेगा इस मैच में, आसानी से देख लो, और इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं होने वाला है। और इस मैच में भी केन विलियमसन नहीं खेलेगा, उसके जगह पर आपको सिंपली विल यंग ओपनिंग करता हुआ दिखेगा। समझ में आ चुका है। अब यहां पर मैं सिंपली आपको हर एक सेक्शन को डिटेल में एक्सप्लेन करके समझाता हूं कि स्मॉल लीग में किस खिलाड़ी को लेना है और ग्रैंड लीग में आपको किस खिलाड़ी को ले करके चलना है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं विकेट कीपर वाले सेक्शन में। अब विकेट कीपर वाले सेक्शन में इंडिया की तरफ से आपको लोकेश राहुल दिखेगा और न्यूजीलैंड की तरफ से आपको डिवॉन कॉनवे और टॉम लेथम दिखेगा। अगर लोकेश राहुल का रिसेंट फॉर्म देखोगे ना तो काफी सही है, पिछले मैच में मौका नहीं मिला फिर भी चौंतीस रन का पारी खेला था बांग्लादेश के अगेंस्ट, इसको उतना मौका नहीं मिल रहा है, लेकिन इस मैच में मौका मिलेगा, सामने एक मजबूत टीम है तो इसका बैटिंग आएगा और आपको अच्छा खासा रन बना करके देगा। और हेड टू हेड में चार मैच में इक्यावन का एवरेज है न्यूजीलैंड के अगेंस्ट, तो लोकेश राहुल आपके लिए मस्ट पिक बनेगा, आपके टीम में होना चाहिए। अगर डिवॉन कॉनवे का बात करें तो इसका भी रिसेंट फॉर्म क्या तगड़ा आपको दिखेगा, हर एक मैच में आपको परफॉर्मेंस करता हुआ दिखेगा और हेड टू हेड में तैंतालीस का एवरेज है, तो ये भी आपके लिए एक मस्ट प्लेयर बनेगा इस मैच में।
टॉम लेथम रिसेंट फॉर्म काफी सही है और हेड टू हेड में 20 मैच में 44 का एवरेज है और वेन्यू पर एक मैच में उनासी का एवरेज है। समझ में आ चुका है। तो टॉम लेथम का इस मैच में सिलेक्शन ना बहुत कम रहेगा, लेकिन मैं बोलता हूं इसको मेगा जीएल में ट्राई करना आपके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन रहेगा टॉम लेथम। और यहाँ पर मैं सिंपली करूंगा क्या, सबसे बेस्ट ऑप्शन मेरे जो टीम में रहेगा विकेट कीपर वाले सेक्शन में एक लोकेश राहुल और एक डिवोन कॉनवे, ये दोनों प्लेयर मेरे टीम में रहेगा। टॉम लेथम आप मेगा जीएल में ट्राई करना काफी बेहतरीन ऑप्शन है। अब यहाँ पर देखो टॉम लेथम को भी मैं इस मैच में ले सकता हूँ, कि इसके जगह पर लूंगा वो आपको आगे पता चलेगा। अब यहाँ पर सिंपली मैं आपको स्पोर्ट्स बाजी के बारे में बता देता हूँ। अगर आप फैंटेसी खेलते हो और अगर आपको स्पोर्ट्स बाजी के बारे में पता नहीं है ना, तो आप फैंटेसी में बहुत पीछे हो, क्योंकि स्पोर्ट्स बाजी आपका पूरा जीएसटी खुद पे करेगा। ऑलरेडी आपको पता होगा फैंटेसी में 28% का जीएसटी लग चुका है, लेकिन जब तक स्पोर्ट्स बाजी रहेगा ना आपको टेंशन नहीं लेना है, पूरा जीएसटी आपका स्पोर्ट्स बाजी ही पे करेगा। और इस वर्ल्ड कप में सिर्फ आपके लिए स्पोर्ट्स बाजी ने 30 लाख का गारंटेड इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड लाया है। यानी इस वर्ल्ड कप में जितना आप मैच, जितना फैंटेसी स्पोर्ट्स बाजी पर खेलोगे ना, उसके अकॉर्डिंग आपके रैंक को डिसाइड किया जाएगा। और अगर आप रैंक वन में आते हो ना तो आपको 5 लाख का कैश प्राइज मिलेगा, जो काफी बड़ा अमाउंट होता है। तो जल्दी से जल्दी स्पोर्ट्स बाजी को डाउनलोड कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कॉमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। और हाँ, लॉगिन करते समय मेरा जो रेफर कोड है AKJON, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो, इसको यूज करना, तभी आपको बेहतरीन से बेहतरीन ऑफर मिलेगा। समझ में आ चुका है। अब यहां पर मैं आपको सिंपली बैट्समैन वाले सेक्शन में बता देता हूं। तो बैट्समैन वाले सेक्शन में आपको इंडिया की तरफ से टॉप ऑर्डर में रोहित शर्मा और शुभमन गिल दिखेगा, न्यूजीलैंड की तरफ से आपको Will young और ड्रेल मिचेल दिखेगा। अब देखो रोहित शर्मा का रिसेंट फॉर्म क्या तगड़ा है, हर एक मैच में आपको परफॉर्मेंस करके देगा। यानी रोहित शर्मा का मानना है कि मेरा शतक हो या अर्धशतक हो या ना हो, लेकिन मैं हर एक मैच में खुल करके खेलूंगा। समझ में आ चुका है। तो रोहित शर्मा को तो लेना बनता है, अगर नहीं लोगे ना तो शतक मार देगा, यही होता है इसके साथ। तो इसको लेकर के चलना। और हेड टू हेड में 38 का एवरेज है। शुभमन गिल का बात करें तो पिछले मैच में अर्धशतक बनाया था बांग्लादेश के अगेंस्ट, और 8 मैच में देखो 60 का एवरेज है, किसके अगेंस्ट, न्यूजीलैंड के अगेंस्ट। तो ये दोनों प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। अब यहां पर देखो Will young का बात करें तो रिसेंट फॉर्म कोई खास दिखेगा नहीं, लेकिन पिछले मैच में 54 रन बनाया था, उससे पिछले मैच में 70 रन। बंदा ओपनिंग करेगा, आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा। इसका सिलेक्शन ना बहुत कम रहेगा, लेकिन इसको मेगा जीएल में ट्राई करना काफी बेहतरीन ऑप्शन आपके लिए रहेगा। अगर बात करें ड्रेल मिचेल का तो रिसेंट फॉर्म काफी सही है, पिछले मैच में फ्लॉप हो गया एक रन बना करके और हेड टू हेड में मात्र ग्यारह का एवरेज है। तो अगर ड्रेल मिचेल सेकेंड इनिंग में बैटिंग करेगा न्यूजीलैंड तभी को लेना, ठीक है, यानी जब न्यूजीलैंड सेकेंड इनिंग में बैटिंग करेगा ना तभी ड्रेल मिचेल को ट्राई करना, क्योंकि चेस करते समय काफी सही खेलता है। और अगर न्यूजीलैंड फर्स्ट में बैटिंग करेगा तो ड्रेल मिचेल को ड्रॉप करके सिंपली आप विकेट कीपर वाले सेक्शन में टॉम लेथम को ले सकते हो। अब बैट्समैन वाले सेक्शन में यहां से मैं किसको लेने वाला हूं अपने टीम में, तो सिंपली मेरे पास रोहित शर्मा रहेगा, शुभमन गिल रहेगा और ड्रेल मिचेल रहेगा। और अगर न्यूजीलैंड फर्स्ट में बैटिंग करेगा तो मैं ड्रेल मिचेल को ड्रॉप करके टॉम लेथम को ले लूंगा विकेट कीपर वाले सेक्शन में। अगला प्लेयर देख लो विराट कोहली और श्रेयस अय्यर आपको दिखेगा, इधर से आपका ग्लेन फिलिप्स और आपका मार्क चैपमैन। तो विराट कोहली का फॉर्म पिछले मैच में शतक, लेकिन गजब का शतक मारा था, ऑलरेडी आपको पता होगा, देखा होगा आप लोगों ने मैच तो, ठीक है। और रिसेंट फॉर्म काफी सही है, हेड टू हेड में 50 का एवरेज है न्यूजीलैंड के अगेंस्ट और वेन्यू पर पचासी का एवरेज है, तो इसको तो लेना बनता है और सी एंड वीसी का सबसे बेस्ट कंटेंडर रहेगा। बात करें श्रेयस अय्यर का तो रिसेंट फॉर्म कोई खास नहीं है, पिछले मैच में 19 रन बना करके आउट हो गया, लेकिन हेड टू हेड में उनहत्तर का एवरेज है और वेन्यू पर मात्र 9 का एवरेज है, तो इसका सिलेक्शन बहुत कम रहेगा। तो आप श्रेयस अय्यर को ना मेगा जीएल में ट्राई करना, बंदा फॉर्म में है और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट भी सही परफॉर्मेंस करता है, लेकिन इसको बहुत कम लोग ले करके चलेगा इस मैच में, लेकिन मेगा जीएल का एक बेस्ट ट्रंप प्लेयर आपके लिए हो सकता है। अगर बात करें ग्लेन फिलिप्स का तो रिसेंट फॉर्म कोई खास दिखेगा नहीं, लेकिन पिछले मैच में इकहत्तर रन का पारी खेला था, लेकिन इसके साथ क्या होता है बैटिंग भी कर लेता है और बॉलिंग भी कर लेता है चार से पांच ओवर, तो इसको आप मेगा जीएल में ट्राई करना काफी बेहतरीन ऑप्शन रहेगा। ग्लेन फिलिप्स आपके लिए एक ट्रंप कार्ड बन सकता है। मार्क चैपमैन कोई खास परफॉर्मेंस दिखेगा नहीं, हेड टू हेड में मात्र एक का एवरेज है, तो मैं इसको कंसीडर करने के लिए नहीं बोलूंगा। अब यहां पर मैं सिंपली करूंगा क्या, एक प्लेयर विराट कोहली को लेने वाला हूं, ना ही मैं श्रेयस अय्यर को लूंगा, ना ही मैं ग्लेन फिलिप्स को और ना ही मैं मार्क चैपमैन को, लेकिन श्रेयस अय्यर और आपका ग्लेन फिलिप्स आपके लिए ट्रंप कार्ड बनेगा इस मैच में मेगा जीएल में, इसको याद रखना। अगर बात करें ऑलराउंडर वाले सेक्शन में तो ऑलराउंडर वाले सेक्शन में आपको हार्दिक पांड्या और आपका रविंद्र जडेजा दिखेगा, और अगर हार्दिक पांड्या नहीं खेलेगा तो सिंपली सूर्य कुमार यादव आपको खेलता हुआ दिखेगा। लेकिन फॉर्म देख लो हार्दिक पांड्या का, पिछले मैच में तो इंजर हो चुका था, अच्छा खासा बॉलिंग भी नहीं कर पाया, मात्र तीन बॉल फेंका और इंजर हो चुका था, तो उसमें तो हम देखेंगे नहीं। उससे पिछले मैच में दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट है, और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट दस मैच में कितना है, सत्ताईस के एवरेज है और प्लस पंद्रह विकेट है, तो सही परफॉर्मेंस करता है और वेन्यू पर एक मैच में चार विकेट है, तो अगर हार्दिक पांड्या खेलेगा ना तो आपके लिए एक मस्ट पिक बनेगा, इसको लेकर के चलना। रविंद्र जडेजा कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन पिछले मैच में दो विकेट, फिर दो विकेट, इसका बैटिंग नहीं आता है, लेकिन रविंद्र जडेजा आपको बॉलिंग से काम करके देगा, तो इसको ट्राई करना सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा। हेड टू हेड में तीन मैच में 140 रन और सैंतालीस का एवरेज है और चार विकेट है, तो न्यूजीलैंड के अगेंस्ट खेलना पसंद करता है रविंद्र जडेजा, तो आपके लिए एक मस्ट पिक बनेगा। अगर हार्दिक पांड्या नहीं खेलेगा ना तो इसके जगह पर आप रविंद्र जडेजा को ले सकते हो या फिर रोहित शर्मा को ले सकते हो। अब देखो रचिन रविंद्रा कोई खास परफॉर्मेंस दिखेगा नहीं, जिस प्रकार से पहले परफॉर्मेंस करता था उस प्रकार से कोई खास परफॉर्मेंस आपको नहीं दिखेगा, तो इसको लेना चाहो तो ले सकते हो, लेकिन बैटिंग भी करेगा और तीन नंबर में सॉरी तीन नंबर में बैटिंग करेगा और बॉलिंग भी करेगा पूरा दस ओवर, तो आपके लिए एक मस्ट पिक बनेगा। अगर इसको ड्रॉप करना चाहो, रिस्क लेना चाहो तो इसके जगह पर रविंद्र जडेजा को ले सकते हो इंडिया की तरफ से। मिचेल सेंटनर तीन विकेट, एक विकेट, पांच विकेट, दो विकेट, यानी विकेट आपको हर एक मैच में सही निकालेगा, भले ही बैटिंग से परफॉर्मेंस ना करे लेकिन आपको विकेट निकाल करके देगा, दो तीन विकेट हर एक मैच में निकालेगा। और हेड टू हेड में पंद्रह मैच में चौदह विकेट है, समझ में आ चुका है। तो मिचेल सेंटनर आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा। रचिन रविंद्रा से भी बेस्ट ऑप्शन है आपका मिचेल सेंटनर, तो इसको याद रखना। अगर बात करें यहाँ पर स्पोर्ट्स बाजी के बारे में, तो इस मैच में आपको स्पोर्ट्स बाजी फ्री में एक लाख जीतने का मौका दे रहा है। आपको एक भी रुपया नहीं लगाना है और एक लाख विनिंग कर सकते हो। और उनचालीस रुपये में आपको तीन लाख का मेगा लीग मिलेगा। और अगर मैं आपको बोल दूं कि ये तीन लाख आपको फ्री में मिलेगा तो आपको कैसा होगा, सुनने में बहुत मजा आएगा। हाँ, अगर आप स्पोर्ट्स बाजी में ना फर्स्ट टाइम मिनिमम से मिनिमम 500 डिपॉजिट करोगे ना, और डिपॉजिट करते समय एस बी मेगा कोड को यूज करोगे तो आपको ये वाला जो मेगा लीग का कॉन्टेस्ट होता है ना, एकदम आपको फ्री में खेलने को मिलेगा। फ्री में यानी जीरो रुपया लगा करके आप तीन लाख विनिंग कर सकते हो। तो सोच लो क्या बढ़िया ऑफर है। उसके साथ साथ यहाँ पर देखोगे ना तो मात्र एक रुपया लगा करके पच्चीस हजार विनिंग कर सकते हो और मात्र दस रुपया लगा करके पचास हजार विनिंग कर सकते हो। और अगर मैं आपको बोल दूं कि ये पचास हजार आप फ्री में विनिंग कर सकते हो तो आपको और भी मजा आएगा। कैसे? अगर आप स्पोर्ट्स बाजी में फर्स्ट टाइम मिनिमम से मिनिमम सौ रुपया डिपॉजिट करोगे और डिपॉजिट करते समय एस बाजी कोड को यूज करोगे ना तो आपको ये वाला कॉन्टेस्ट एकदम फ्री में मिलेगा, एकदम फ्री में, फ्री में पचास हजार। यानी सोच लो इधर तो आपको अलग से एक लाख फ्री में मिल रहा है, यहाँ पर भी आपको तीन लाख फ्री में मिलेगा और यहाँ पर भी आपको पचास हजार फ्री में मिलेगा और मात्र एक रुपया लगा करके आपको पच्चीस हजार मिलेगा। तो सोच लो इतना बढ़िया ऑफर आपको कहां पर मिलेगा। इसीलिए बोलता हूं स्पोर्ट्स बाजी को डाउनलोड कर लो, अगर अभी नहीं करोगे ना तो बाद में बहुत ज्यादा पछताओगे। और हाँ, ये सब जो मैंने ऑफर दिखाया है आपको तभी मिलेगा जब मेरा रेफर कोड लॉगिन करते समय जो मेरा रेफर कोड है AKJON, इसको यूज करोगे तभी आपको ये सब बेहतरीन से बेहतरीन ऑफर मिलेगा। तो जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लो और लॉगिन करते समय मेरा जो रेफर कोड है AKJON, इसको यूज करना, तभी आपको ये वाला बेहतरीन से बेहतरीन ऑफर मिलेगा। अब यहाँ पर हम सिंपली बात कर लेते हैं बॉलर वाला सेक्शन। तो बॉलर वाले सेक्शन में आपको शार्दुल ठाकुर और कुलदीप यादव दिखेगा।
इधर से आपका मैट हेनरी और लॉकी फर्गूसन दिखेगा। अगर बात करें कुलदीप यादव का, उससे पहले बात कर लेते हैं शार्दुल ठाकुर का, तो रिसेंट फॉर्म कोई खास आपको दिखेगा नहीं, पांच मैच में मात्र दो विकेट है और हेड टू हेड में सात मैच में ग्यारह विकेट, यानी कि हेड टू हेड में परफॉर्मेंस करता है। अगर इस मैच में खेलेगा तो मेगा लीग का एक बेस्ट ट्रंप कार्ड बनेगा शार्दुल ठाकुर। कुलदीप यादव हर एक मैच में आपको विकेट निकाल करके देगा, आसानी से देख लो। और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट नौ मैच में सत्रह विकेट, यानी लगभग आपको डबल दिखेगा। तो कुलदीप यादव आपके लिए एक मस्ट पिक बनेगा इस मैच में, समझ में आ चुका है, इसको लेकर के चलना। अगर बात करें मैट हेनरी का, तो इसका भी रिसेंट फॉर्म क्या तगड़ा है भाई, हर एक मैच में आपको विकेट निकाल करके देगा और हेड टू हेड में आठ मैच में ग्यारह विकेट, तो इसको तो लेना बनता है। लॉकी फर्गूसन पिछले मैच में ही तीन विकेट, उससे पिछले मैच में तीन विकेट, भले ही इधर जीरो विकेट है लेकिन अभी तगड़ा परफॉर्मेंस कर रहा है और दस मैच में बारह विकेट है इंडिया के अगेंस्ट। तो यहां से मैं किसको लेने वाला हूं मैं वो मैं आपको दिखा देता हूं। एक कुलदीप यादव, एक मैट हेनरी मेरे टीम में रहेगा और मुझे जरूरत पड़ेगा तो मैं लॉकी फर्गूसन को अपनी टीम में कंसीडर करूंगा। अभी मैं जो टीम दिखाऊंगा ना उसमें आपको पता चल जाएगा। उसके बाद आपको इधर से जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और ट्रेंट बोल्ट दिखेगा। जसप्रीत बुमराह का फॉर्म देखो, दो विकेट, दो विकेट, चार विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, ग्यारह मैच में सोलह विकेट न्यूजीलैंड के अगेंस्ट और वेन्यू पर दो मैच में एक विकेट। तो जसप्रीत बुमराह आपके लिए एक मस्ट पिक बनेगा, लेना पड़ेगा इसको। मोहम्मद सिराज दो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, यानी मोहम्मद सिराज उतना भी फॉर्म में नहीं आया है लेकिन न्यूजीलैंड के अगेंस्ट दो मैच खेला है और पांच विकेट लिया है, तो ये भी आपके लिए मस्ट पिक बनेगा। लेकिन मोहम्मद सिराज को तभी ट्राई करना जब टीम इंडिया फर्स्ट में बॉलिंग करेगा। फर्स्ट में अगर बॉलिंग करता है टीम इंडिया तो आप मोहम्मद सिराज को ले सकते हो। ट्रेंट बोल्ट इसको तो लेना पड़ेगा, बहुत लोग इसको इग्नोर करेगा क्योंकि पिछले मैच में अच्छा खासा परफॉर्मेंस नहीं किया था, दो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, लेकिन इस मैच में तगड़ा परफॉर्मेंस करेगा। इसका रीजन क्या है, क्योंकि ये बंदा इंडिया के अगेंस्ट ना हर एक मैच में दो विकेट या तीन विकेट निकाल ही लेता है, इससे ज्यादा भी निकाल लेगा इस मैच में। तेरह मैच में छब्बीस विकेट, देख लो डबल, समझ में आ चुका है। तो यहां से मेरा जसप्रीत बुमराह कंफर्म है और यहां से ट्रेंट बोल्ट मेरा कंफर्म है मेरे टीम में। अब यहां पर मैं आपको simply fix and key player बता देता हूं जो आपको मेगा लीग विनिंग करवा सकता है। तो एक आपका शुभमन गिल, विराट कोहली, डिवॉन कॉनवे, लोकेश राहुल, रचिन रविंद्रा, जसप्रीत बुमराह और ट्रेंट बोल्ट, ये सात ऐसा प्लेयर है ना जो आपके टीम में हर हाल में होना चाहिए। यही प्लेयर आपको मेगा लीग विनिंग कराएगा इस मैच में। अगर बात करें ट्रंप प्लेयर के बारे में, मेगा लीग के बारे में, तो Shreyas Iyer, Tom Latham, Will Young, Daryl Mitchell, Mohammed Siraj, Lockie Ferguson और आपका शार्दुल ठाकुर, ये सात ऐसा ट्रंप प्लेयर है ना जो आपको आज के मैच में दो करोड़ विनिंग करवा सकता है मेगा लीग में, ठीक है। और अगर अगर आप मेगा लीग का टीम बनाते हो तो यहां से कम से कम चार प्लेयर आपके टीम में हर हाल में होना चाहिए, समझ में आ चुका है। अलग अलग कॉम्बिनेशन करना है, जैसे कि एक टीम में श्रेयस अय्यर को ले लो, टॉम लेथम को ले लो Will young को ले लो और शार्दुल ठाकुर को ले लो। एक टीम में ड्रेल मिचेल को ले लो, मोहम्मद सिराज को ले लो, लॉकी फर्गूसन को ले लो, टॉम लेथम को ले लो। इस प्रकार से आपको अलग अलग कॉम्बिनेशन करना है। अगर सी वी सी का सबसे बेस्ट कंटेंडर के बारे में बात करें स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में, तो शुभमन गिल, विराट कोहली, लोकेश राहुल और आपका इधर से Devon Conway, Tom Latham, Trent Boult और रोहित शर्मा। समझ में आ चुका है? यानी शुभमन गिल और विराट कोहली और डिवॉन कॉनवे और रोहित शर्मा, ये चारों आपके लिए सेफ ऑप्शन रहेगा इस मैच में। इसको स्मॉल लीग में सी एंड वीसी बना सकते हो। लेकिन अगर आप कुछ अलग ट्राई करना चाहो, मेगा लीग का टीम बनाते हो, तो सिंपली लोकेश राहुल को ट्राई करना, टॉम लेथम को ट्राई करना और इधर से ट्रेंट बोल्ट को ट्राई करना। काफी बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रहेगा मेगा जीएल में सी एंड वीसी का सबसे बेस्ट कंटेंडर। मैं किसको बनाऊंगा अभी आपको पता चल जाएगा। अब यहां पर मैं अपना फाइनल स्मॉल लीग का टीम दिखा देता हूं जो मैंने स्पोर्ट्स बाजी पर बनाया है, तो आप आसानी से देख लो। विकेट कीपर वाले सेक्शन में लोकेश राहुल और डिवॉन कॉनवे दिखेगा, बैट्समैन वाले सेक्शन में ड्रेल मिचेल, शुभमन गिल, विराट कोहली दिखेगा और ऑलराउंडर वाले सेक्शन में मैंने हार्दिक पांड्या को लिया है, लेकिन इस मैच में हो सकता है नहीं खेलेगा। अगर हार्दिक पांड्या नहीं खेलेगा तो मैं सिंपली रविंद्र जडेजा को ले सकता हूं या फिर रोहित शर्मा को ले सकता हूं अपने टीम में। जो भी चेंजिंग होगा टॉस के बाद बता दूंगा। मिचेल सेंटनर और रचिन रविंद्रा आपको दिखेगा, कुलदीप यादव है, ट्रेंट बोल्ट है और आपका जसप्रीत बुमराह है। अब देखो यहाँ पर अगर न्यूजीलैंड फर्स्ट में बैटिंग करेगा तो मैं ड्रेल मिचेल को ड्रॉप करके सिंपली यहाँ पर मैं टॉम लेथम को ले लूंगा। समझ में आ चुका है। कैप्टन मैंने शुभमन गिल को किया है, वीसी मैंने विराट कोहली को किया है। अगर इस टीम में जो भी चेंजिंग होगा ना, टॉस के बाद आपको Telegram में पता चल जाएगा, तो Telegram चैनल में ज्वाइन हो जाना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना मुझे मोटिवेट करने के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना।